इस साल दिल्ली में नवंबर का महीना पिछले पांच सालों में सर्वाधिक प्रदूषित रहा है। 2016 से लेकर अब तक इस महीने में गंभीर श्रेणी की हवा वाले सर्वाधिक दिन दर्ज किए गए हैं। वहीं रविवार तक महीने के 28 दिनों में से एक भी दिन दिल्ली वासियों को अच्छी संतोषजनक और मध्यम श्रेणी की हवा नहीं मिली है। वहीं बचे हुए दो दिन भी दिल्ली की हवा गंभीर या बहुत खराब श्रेणी में ही रहने वाली है। तो क्या कुछ है पूरी जानकारी, देखिए इस वीडियो में। इस साल दिल्ली में नवंबर का महीना पिछले पांच सालों में सर्वाधिक प्रदूषित रहा है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि सीपीसीबी के आंकड़ों से पता चलता है कि नवंबर 2016 में गंभीर श्रेणी यानी 400 से ऊपर के एयर इंडेक्स वाले 10 दिन दर्ज हुए थे। वहीं साल 2017 में ये संख्या सात, 2018 में पाँच, 2019 में सात और 2020 में नौ दिन रही थी। लेकिन इस साल नवंबर में रविवार तक गंभीर श्रेणी के एयर इंडेक्स वाले दिनों की संख्या बारह पहुंच गई है। चौदह दिन एयर इंडेक्स बहुत खराब और दो दिन खराब श्रेणी में दर्ज हुआ। वहीं पर्यावरण विशेषज्ञों के अनुसार मानसून की देरी से वापसी और उत्तर भारतीय राज्यों में पराली जलाने की घटनाएं भी देर से शुरू होने के कारण इस साल हवा इतनी खराब रही है। पराली जलाने के मामले आमतौर पर नवंबर के मध्य तक शून्य स्तर पर आने लगते हैं, जबकि इस साल नवंबर के आखिरी तक भी सिर्फ कम हुए हैं, खत्म नहीं। Centre for science and environment यानी कि सीएसई की कार्यकारी निदेशक अनुमिता राय चौधरी का कहना है कि इस सीजन में पराली जलाने की धीमी शुरुआत देखी गई। आमतौर पर नवंबर तक पंजाब और हरियाणा में पराली जलाने के मामले कम होने लगते हैं, लेकिन इस बार अक्टूबर में ये मामले ज्यादा नहीं थे, लेकिन नवंबर के पहले हफ्ते में बढ़ने लगे। हालांकि प्रदूषण का चरम मुख्य रूप से दिल्ली एनसीआर में स्थानीय प्रदूषकों के कारण है। वहीं जानकारी के मुताबिक वर्तमान में दिल्ली के पीएम 2.5 में पराली के धुएं की हिस्सेदारी महज दो से छह प्रतिशत है, जिसका अर्थ है कि अब हम जो गंभीर प्रदूषण स्तर देख रहे हैं वो दिल्ली के स्थानीय प्रदूषण का परिणाम है। इसलिए स्थानीय प्रदूषण स्रोतों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जरूरत है। वहीं मौसम विभाग के पर्यावरण और अनुसंधान केंद्र के प्रमुख ने बताया है कि पराली की आग के साथ इस महीने स्थानीय मौसम भी प्रदूषकों के फैलाव के लिए प्रतिकूल था। दिल्ली में इस महीने कई दिन देखे जब धीमी और शांत हवाएं दर्ज की गई थी। साथ ही जानकारी मिली है कि जहां आमतौर पर नवंबर प्रदूषण के लिए एक बुरा महीना होता है, वहीं इस बार हमने कई दिनों में धीमी और शांत हवाएं भी देखी है। पूर्वानुमान कहता है कि उनतीस और तीस नवंबर से पहले सुधार की संभावना नहीं है। वहीं प्रदूषण का स्तर बहुत खराब श्रेणी के ऊपर छोड़ पर रहने की संभावना है। मानकों के मुताबिक हवा में पीएम 2.5 का औसत 60 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर होना चाहिए, लेकिन इस बार यह स्तर अभी तक 246 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर रहा। अब ऐसी हवा में लगातार सांस लेने से कई स्वास्थ्य समस्याएं पैदा हो सकती हैं। वहीं दिल्ली में इस बार नवंबर में एक बार भी बारिश या फुहार नहीं पड़ी है, जिसके चलते लोगों को प्रदूषण की मुसीबत ज्यादा झेलनी पड़ रही है। मौसम विभाग के मुताबिक आमतौर पर नवंबर में 5.6 मिलीमीटर बारिश होती है और मानसून में होने वाली बारिश की तुलना ये बहुत ही कम है। लेकिन पश्चिमी विक्षोभों के चलते होने वाली इस बारिश के चलते वातावरण में जमे प्रदूषक कण जमीन पर बैठ जाते हैं और हवा साफ होती रहती है। लेकिन इस बार एक दिन भी बारिश नहीं होने के चलते प्रदूषण का स्तर कम होने में मौसम से भी मदद नहीं मिल पा रही है, जिसके बाद नवंबर के बाकी दिनों में भी अब बारिश की कोई उम्मीद नहीं है।